साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका Pharmacy Leader चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त and host doctor L S Arya. तो आज एक हम नए प्रोडक्ट का Review करेंगे जिसके बारे में आपने अवश्य सुना होगा। आज हम एक मंजन के बारे में बात करेंगे, एक पेस्ट के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है Sensodyne. और ये जो है 40 ग्राम की पैकिंग में मार्केट में अवेलेबल होता है। और ये GSK यानी कि ग्लैक्सो स्मिथ कंपनी का एक प्रोडक्ट है। एट्टी रुपीज़ इसका एमआरपी होता है 40 ग्राम का। ये स्पेशली दांतों के लिए होता है, तीत के लिए होता है, ये खाने या किसी और चीज़ के लिए नहीं होता है। तो ये एक मंजन होता है, एक पेस्ट होता है और ये डेली sensitivity प्रोटेक्शन के लिए होता है, strong teeth and healthy gums के लिए होता है, यानी कि जो मसूड़े और दांतों के लिए होता है ये। Fresh mint with mint flavour, यानी कि ये पुदीने के फ्लेवर में आता है, पुदीने की खुशबू देता है। तो सबसे पहले जानेंगे कि Sensodyne के अंदर क्या पाया जाता है। तो Sensodyne के इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो एक्वा इसके अंदर पाया जाता है, हाइड्रेटेड सिलिका होता है, सोर्बिटोल होता है, पोटेशियम नाइट्रेट होता है, ग्लिसरीन होता है, PEG six होता है, सोडियम लोरिल सल्फेट होता है, एरोमा इसके अंदर पाया जाता है, टाइटेनियम डाइऑक्साइड पाया जाता है, जेंथन गम पाया जाता है, कोकामोडोप्रोपाइल बिटेन पाया जाता है, सोडियम सैकेरिन इसके अंदर पाया जाता है, सोडियम फ्लोराइड इसके अंदर पाया जाता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड इसके अंदर पाया जाता है। ये सब इसके इंग्रेडिएंट्स होते हैं। अब यहाँ पे ये सवाल उठता है कि Sensodyne जो है कैसे करना है। तो Sensodyne आपको जो करना है ब्रश की सहायता से सुबह खाली पेट करना है और शाम को खाना खाने के बाद में करना है, खाना खाने के 20 मिनट के बाद करना है, सोने से पहले। तो तभी आप अपने दांतों को स्वस्थ रख पाएंगे, यानी कि दो दिन में दो बार करना है। अब बात करते हैं कि ये क्यों ज़रूरी होता है, Sensodyne क्यों ज़रूरी है, इतने सारे पेस्ट हैं, Sensodyne में ऐसा क्या है। तो देखिए जो Sensodyne है वो सेंसिटिव टीथ के लिए होता है, जो संवेदनशील दांत हो जाते हैं। जैसे हमने कुछ भी खाया तो उससे क्या होता है कि दांतों में सनसनाहट होती है। कुछ भी हमने पिया, जैसे मान लीजिए कॉफ़ी पी, चाय पिया, ठंडा गर्म कुछ भी हम खाते हैं तो वो दांतों में महसूस होता है, झंझनाहट होगी। ठंडा या गर्म खाने से अलग-अलग टाइप की झंझनाहट हो सकती है, चाय, कॉफ़ी या कोल्ड ड्रिंक, इस तरीके से। तो दांतों उसको कहते हैं सेंसिट सेंसिटिव टीथ, यानी कि जब हम कुछ भी खा रहे हैं तो दांतों में लगेगा। अब इस Sensodyne paste का क्या इस्तेमाल है, किस लिए इसको करना है, तो यूजेज के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो ये दांतों को मजबूती देगा, मसूड़ों को मजबूती देगा, यानी कि इस मंजन को आप करेंगे, जब इस पेस्ट को Sensodyne को करेंगे तो आपके दांत मजबूत होंगे, मसूड़े आपके मजबूत होंगे और पुदीने जैसी खुशबू दांतों से आएगी। ये हार्मफुल बैक्टीरिया को ख़त्म करेगा। जो जैसे हम खाना खाते हैं तो वो दांतों में कुछ खाना फंसा रह जाता है, जिससे वो खाना सड़ जाता है, तो वहाँ पे बैक्टीरिया बन जाता है, तो उस बैक्टीरिया को ये ख़त्म कर देगा।
और दांतों का जो पीलापन होता है, जिसको प्लेग होता है, उसको ख़त्म कर देगा। कुरा या जिसको कैविटी बोला जाता है उसको ख़त्म कर देगा। ये दांत काले हो जाते हैं उन, उनको गोरा करेगा और दांतों को स्वस्थ रखेगा। आपके दांत जो है बिल्कुल मजबूत हो जाएंगे और यदि आप इस पेस्ट का सेवन करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो यानी कि कुल मिला के कह सकते हैं कि दांत में दर्द नहीं होगा, आपको दांतों से जुड़ी हुई कोई भी समस्या है, मुँह की बदबू को ख़त्म करेगा, मुंह में ताजगी लाएगा और इसको करने के बाद एक आप अलग ही फ्रेशनेस का अनुभव करेंगे। तो दांतों से जुड़ी कोई भी समस्या यदि आपको है तो Sensodyne paste का इस्तेमाल करें। अब इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जान लेते हैं कि इस पेस्ट के क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। देखिए, वैसे तो नो रेयर साइड इफ़ेक्ट इसके पाए जाते हैं, फिर भी कोई भी प्रोडक्ट होता है यदि वो एक्ट करता है तो रिएक्ट भी करता है, यानी कि उसके यूजेज होते हैं तो साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट में क्या जानते हैं कि जो हमने इसके इंग्रेडिएंट बताए थे, ये कुछ केमिकल्स होते हैं, कुछ सबस्टांसेस होते हैं, तो ये किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी हो सकती है। तो यदि आपके दांतों में यदि आपने पेस्ट किया और एलर्जी होती है तो आप अपने नज़दीकी डेंटिस्ट से मिलें, दांतों के डॉक्टर से मिलें और इस पेस्ट को तत्काल प्रभाव से बंद कर दें, इसका सेवन ना करें। याद रखें, सेल्फ मेडिकेशन कभी ना करें, हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही दवाइयाँ या किसी भी प्रोडक्ट का को इस्तेमाल करना चाहिए। तो आज हमने जाना Sensodyne paste, जो sensitivity होती है यानी कि दांतों की झंझनाहट होती है, आपने कुछ भी ठंडा गर्म खाया तो आपके दांतों में लगेगा और आपको महसूस होगा। मान लीजिए आपने कोल्ड ड्रिंक पी तो आपके दांतों में लग रही है, आपने खाना खाया तो आपको लग रहा है, आपने समोसा खाया तो आपको लग रहा है कि दांत सहन नहीं कर पा रहे हैं, sensitivity की समस्या है, संवेदनशील आपके दांत हो गए हैं। तो ऐसी कंडीशन में सेंसिटिव टीथ को की कंडीशन जब हो जाती है तो Sensodyne paste का इस्तेमाल करें, आपको अमूल चूक परिवर्तन मिलेगा आप अपने अंदर। और इस पेस्ट को जब आप रेगुलर करेंगे तो इसके साथ साथ बीच बीच में नीम का दातून और करते नहीं, नीम के एक टहनी को तोड़ें छोटा सा उसका टुकड़ा, और उसको जब आप करेंगे और ये Sensodyne दोनों करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। साथियों, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और इस वीडियो को शेयर करें। यदि आपको लगता है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं तो लोगों को ये वीडियो ज़रूर भेजें जिससे हमें मोटिवेशन मिल सके, और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।